हलो दोस्तों एक बार फिट्स वागत है आपका हमारे शानल पर मेरा राव है वरोड और हम बात कर रहें स्यूविटी की तो स्यूविटी के एड्विशन स्टार्ट हो गए है आप सभी को पता ही है और बस अब दिमाग में टेंशने की कौन सी यूरिबस्टी बहुत अच्छी हो सकती है हमारे लिए तो भई कैसे पता चलेगा है इसके लिए चयनल सगोंट है हमारा क्या कॉलेज क जसे हम सारी यूठी की ओबरविव्यू की बारिव्यू की बात कर दे हैं ठाकि आपको पता चले की आपके जो डाउट्स है वो रिजॉल्व हो की नहीं उपा रहे है तो आज हम जो बात करने वाले हैं वो बात करने वाले हैं इसकी वीडियो जो है दोस्तोंकि भी करना हो चाकर अने घ कने चांद करना है धूस्तों आपको सारी जूदिस की जानकारी यहीह मिल पाए चोटी बड़ी हर्फ वह किजाट करें चली स्टार्ट कर लेते हैं इमती नंदन बहु बढ़ा गरवाल युनिवस्टी जो है उसके बारे में तो भाई यह इस युनिवस्टी की अगर बात करी जाए तो यह सेंट्रल युनिवस्टी है इसको बनाये गया था सेंट् ग्रेजुएशन यूजी डिप्लोमा पीजी डिप्लोमा और रिसर्च प्रोग्राम जो है वो ओफर गरती है याद रखिएगा अलग-अलग डोमेन में यह कंड़क्ट कराती हैं उफर्स करती है इन सारे के सारे कोर्स इसको एचन वियू एचन बीजी यू एडबीशन की प इसी बैचलर अप साइंस, मास्टर अवार्ट्स, मास्टर अप साइंस यह सभी के दभी आपको एडबीशन दिये जा रहे है जिसके लिए आपको CUT-UG और CUT-PG का जो एक्जाम था उसको आपको देना अनिवार है उसके ही स्कोर कार्ड पर मेरिट के आदार पर आपको क्य है यहाँ पर कोर्स ओफर किया जा रहा है हाईलाइट्स देख लेते हैं एक बार भी यह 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 स्टावलिस्मेंट की बात करें 1973 में स्टावलिस्ट हो चुकी थी गरवाली उनिवस्टी बहुत ही प्रॉमिनेंट उनिवस्टी में इसका नाम आता है यह पबलिक उनिवस्ट के और पीजी के साथ ही साथ डिपलोमा कोर्सेस भी और रिसर्च कोर्सेस भी प्रोवाइड कर आते हैं याद रखिएगा इंफ्रास्ट्रिक्चर की फैसलिटीज क्या क्या है यहां इस यह उनिवस्टी में तो भी आपका यह बंबे कांपस फैला हुआ है लोकेशन की बात क इंडिया में यह गडवाल यूनिवस्टी जो है यह स्टाबलिस है याद रखिएगा स्कॉलर्शिप्स जो बहुत सारी प्रबाइड की जाती है तो इमबती रंदन बहोडा गडवाल यूनिवस्टी जो है इसकी अगर बात करें तो भाईया स्कॉलर्श से पिए अपने सबने जाती है Emirate based है कुछ economy economy की अगर बेग्विड लोग है जिनके परिजांव है उनके परिज को देखते हूए भी यहां पे बहुत सारी सको Nagri холод करी जाती है स्कोलर्सिप की अगर बात पुजीशन स्कोर गरते हैं ट्रेंस एग्जामिनेशन में जो यूनिवर्सटी क्या है कंड़क्ट कराती है याद रखिएगा और इसमें 200 रुपे आपको मंतली बेसिस पर दिया जाते हैं यह स्कॉलर्शिप हो जाती है पंदरा सुरुपे प्रती माहा की यह BPL कैटेगरी के बच्चों के लिए दी जाने वाली स्कॉलर्शिप हो जाती है स्री कल्यानेश्योर टेंपल स्कॉलर्शिप यह भी प्रोवाइड करी जाती है किसके लिए माइनोरिटी के लिए और एकॉनमिक बैकवर्ड क्लास के जो लो रखिएगा इसमें दो वो स्कॉलर्शिप हैं जिसमें स्टुडेंट यूजी और पीजी करीगुलम के लिए रहेंगा फैलोशिप के लिए भी यह जो स्कॉलर्शिप दी जाती है उस पैलोशिप में बात करें तो मास का मिनिकेशन के बच्चे ने साथ प्रतिशत और पचा क्या क्या कोर्शिप हैं और क्या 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 एलेजिबिलिटी चाहिए तो बी यानि बैचलर ऑफ आर्ट्स के लिए तीन साल का ये प्रोग्राम है हमें पता है और इसके लिए आपको बारवी गक्षा में क्या है भी आप मार्क्स स्कॉर करने बढ़ेंगे 50% का है क्राइट अलगबग और स्कॉर काइट के बेसिस पर आपको यहां एडिविशन मिल जाएगा ललबी प्रोग्राम आप करना चाह रहे हैं बैचलर ऑफ लौ की बात चल रही है त्री यर का है ये प्रोग्राम और यहां भी ट्वेल्ट में आपको क्या है मार्क्स रहन लाने होता है यहां बी्टेक प्रोग्राम की बात करें तो भी चार साल का होता है तीन साल का नहीं होता है यह वहती हो जाती कुई बाहर को आतनी हैं B.Tech program है यहां पर आपको 12 में marks score करने होते हैं percentage कुछ और यहां पर स्चोर के माधिम से ही आपको B.Tech program में अडिवीशन मिलेगा MBA program आपकी बात करें master program है दो साल का यह program होता है graduation की degree लगती है साथ यहां पर CET, MAT, GMAT के बहुत सारे exams होते हैं उसके अलाबा यहां पर CUET के बेसिस पर भी बहुत सारे यह उनिवस्टी MBA प्रोग्राम में एड़िशन दे रहे हैं MCA प्रोग्राम Master of Computer Application यह Master प्रोग्राम है अगेन यह दो साल का PG प्रोग्राम है इसके लिए भी आपको यहां 12 गलत लिखा हुआ याद रखेगा यहां पर graduation की बात चलेगी ठीक है ना graduation जरूरी है तब ही तो post graduation आप कर पाएंगे तो आपको marks code करने पड़ेंगे graduation में और CUET PG के score के basis पर आपको MCA में प्रोग्राम में यह admission मिल जाएगा MSC प्रोग्राम की बात करें दो साल का यह program होता है Master of Science का यहां पर आपको again यह graduation लिखना पड़ेगा है ना गलती हो गई होगी बच्चे से कोई बात नहीं CUET PG के exam और graduation के marks के basis पर आपको MSC प्रोग्राम में यहां क्या है admission मिल जाएगा चलिए courses उनके fee की बात कर लें तो BA program अगर आप यहां से कर रहे हैं गड़वाली होने वस्ती से तो बिया 2700 रुपे की total tuition fee यह आप लगती है BA program के लिए LLB program आप law गर रहे है bachelor of law तो बिया 4800 रुपे total fee है यहां पर भी फार्मा के लिए बात कर रहे हैं तो 1.28 LPA एक लाग 28000 यह प्रती वर्स की fee है याद रखी गा बीटेक program 88000 रुपे प्रती वर्स की है ठीक है MBA program 40000 रुपे है और बिया M Pharma अगर आप कर रहे हैं तो एक लाग 80000 रुपे पर एनम लिखा हुआ है याद प्रती वर्स की यह फीज है तो यहां पर अच्छे अच्छे courses होते हैं अब departments की अगर बात करें तो गड़वाल यॉनिबस्टी में बहुत सारे department है अगर बात करी जाए तो क्या-क्या यह तो graduation post graduation doctorate तक के साथी साथ certificate program कराती है यहां पर कौन-कौन से हैं department of humanity and social sciences teaching and education business and management और arts यह सारे departments है इनके ठीक है और इस में क्या-क्या है आप अगर detail की बात करें तो मौस communication के program यह कराता है होटल management के courses करवाता है anthropology से related यह program कराएंगे home science के कराते है बाय टेक्नलोजी के कराएंगे statistics के करा लेते हैं geography के programs यह courses offer करते है philosophy के sociology के यह basic basic इनके main प्रोग्राम से जो यह offer करते हैं इस particular field के admissions की बात और कर लेते हैं तो कैसे क्या admission होगा माले जिए बीए में आप admission लेना चाहा रहे है बैचलर आफ आर्ट प्रोग्राम करना चाहा रहे हैं तो candidates को हमें पता है कि बार भी पास होनी चाहिए और equivalent उसके qualification होनी चाहिए साथ ही साथ आपने क्या करना होगा कि यहां पर CUT exam देना मस्ट होगा बीकॉम के लिए भी same to same है कि बार भी पास होना चाहिए उसके equivalent आपको पास होना चाहिए और यहां पर भी आपका CUT लगेगा पक की बात है BSC program आप करना चाहिए बैचलर अफ साइंस के लिए अगर आप कर रहे है तो भी आपको 12th pass होना चाहिए उसके equivalent पास होना चाहिए और साथी साथ यहां पर क्या बैचलर अप लगने वाला है अगर law करना चाहिए बैचलर अप लॉग की बात चलिए तो भी यहां भी 12th pass होना चाहिए है ना भी फार्मा भी बैचलर कर रहे हैं तो 10 प्लस टू आपका पास होना चाहिए रिक ओगनाईज से स्कूल से ठीक है एम फार्मा होता तो यहां ग्रेजुएशन की बात चलती चलिए बीएड प्रोग्रम अगर आप करना चाहरे है तो बीएड तो तब ही होगा जब आपकी ग्रेजुएशन हो जाएगी ठीक है तो ग्रेजुएशन के बाद आपको यहां पर स्यूटी पीजी का एक्जाम भी देना पड़ेगा अगर बैचलर आप लाइब्रेरी अगर आप करना चाहरे है बीलिप तो बहिया यहां यहां पर आपको क्या होगा यह एहम लिव है बीलिप के लिए आपको 12 ठीक है बीबी अगर आप करना चाहरे है तो भी यह 12 पास होना चाहिए ठीक है ना equivalent qualification होनी चाहिए और CUED का exam भी आपका ज़रूरी है तो यह सारे के सारे एडवीशन आप यहां पर ले सकते हैं रैंकिंग की बात कर लें तो गडवाल यह उनिवस्टी की रैंकिंग अलग अलग समय पर एड्यू रैंक जो रैंकिंग प्रोवाइड करते हैं उनकी अगर बात क करें तो 120 पे नंबर पर आउट ओफ 886 यह उनिवस्टी में यह आती है तो अच्छी खासी रैंकिंग है यार बहुत बढ़िया रैंकिंग है प्लेस्मेंट की बात कर लेते हैं गडवाल की उनिवस्टी की तो बिया यह प्लेस्मेंट में बहुत अच्छी अल्मोस्ट इनके सतर प्रतिशत स्टुडेंट जो हैं वो प्लेस्ट हुए हैं यहां पर अच्छी अच्छी कंपनियों में अगर बात करें फाइनल सेमेस्टर के स्टुडेंट ही यहां पर एलिजबल होते हैं जो प्लेस्मेंट में बैठ सकते हैं और उसके बाद इनको प्लेस्मेंट मिल जा तो अच्छा खासा स्कोर है 70 प्रदिशत कहीं से खराब नहीं है टॉप रिक्रूटर्स की बात कर लें यहां पर गड़वाली उनिवस्टी में तो रिलाइंस इंस्टिटूट जो है इनका टॉप मोस्ट रिकूटर है सुझुकी भी टॉप मोस्ट रिकूटर है टाटा और अधितिनात का नाम आपने सुने होगा यह उत्तर प्रदेश के अभी फिलाल तो मुख मंत्री साहब है और यह कहां से गड़वाल ही उनिवस्टी से पड़े हुए इंडियान हिंदू मौंक भी है है यह अब यसी बात है है ना गोरभपूर के मठादीस भी है अब या बडोला का नाम सुना नहीं वैसी रुची बडोला है यह इंडियन बॉन प्रोफेसर हैं और साइंटेस्ट हैं वाइल डाव इंस्टीट ऑफ इंडिया में काम कर रही है ठीक है रमेज पोगरियाल पोगरियाल साहब का नाम तो आपने सुने होगा अगर थोड़ा बहुत भ यह को फाउंडर और प्रसिडेंट रहे हैं अभी कुस्सों में पहले तक जब बहुत ज्यादा नाम था भीमार भी का है ना हमने डिसकस भी किया था धन सिंग रावत धन सिंग रावत आप की बात करें तो यह आई यह मेंबर ऑफ उत्राखंड लेजिसलिटिव असेंबली क इसे अच्छा काम कर रहे हैं तो इसे अच्छा और क्या ही चाहिए इनके बिना तो कैसे एक यह उनिवस्टी चल पाएगी तो सारी यह उनिवस्टी में यह फैसलिटी तो होती है और इसी के साथ तब या हमने जो डिसकस किया वो पूरा का पूरा क्या बात कर ली हेमबती नंदन बहु गुणा गड़वाल यह उनिवस्टी का अगर कोई डाउट रह गया हो तो प्लीज कमेंट कर दीजेगा और दोस्तों में शेयर जरूर कर दीजे इस वीडियो को ताकि उन तक भी एक को फिलब करना है और सारी की सारी जानकारी के साथ आप आगे बढ़ सकते हैं सीट मेर्क से बगार आपको प्रॉइड कर दी जाएंगी कौन सीठ Day कर देना देना अगर आपको लगता है वहाँ जो मिल रही है तो मिलते हैं अंगले वीडियो में अंगली युनिबस्टी की जानकारी के साथ तब तक के लिए हमें क्या करना है ये वीडियो को शेर जरूर करिए चारोल सब्सक्राइब करिए ताकि CUT के हर कवर आपको यहीं मिल जाए औ पर आपास सब तक के लिए रहे लिए हैए खाव यह एडियो वीडियो शोर्पिटी की वाचिट अचानल और फगे तो लाइख शेर इंसब्सक्राइब